हाय दोस्तों, मैं विजय आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो के अंदर हम एक बहुत ही तगड़ी धाकड़ strategy के बारे में बात करने वाले हैं, जिसका मैं बहुत ज़्यादा मार्केट के अंदर यूज़ करता हूं। जिस strategy के बारे में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी उसको यूज़ करेंगे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं आप इस मार्केट में अच्छे खासे पैसे बना सकते हैं। मुझे व्हाट्सएप पे और कमेंट्स के माध्यम से बार बार पूछा जाता है कि इसके ऊपर एक वीडियो बना के बता दीजिए। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम एक strategy के बारे में बात करने वाले हैं। अगर मैं नाम लेता हूं तो उसका जो मैंने नाम रखा है वो ऑल is और वेल मैंने इस strategy का नाम रखा है। तो चलिए आगे चलते हैं। पहली बात तो इसके नाम के ऊपर हम डिस्कस करेंगे कि मैंने All is well ही नाम क्यों रखा है और फिर आपको किस तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले अगर वीडियो पसंद आए तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अभी तक TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM CHANNEL का लिंक है, वहां जाके आप TELEGRAM CHANNEL के साथ ज्वाइन हो सकते हैं। अब देखिए मैंने इसका नाम All is well क्यों रखा है। अभी कुछ टाइम पहले एक आमिर खान की मूवी आई थी थ्री इडियट्स की। थ्री इडियट्स के अंदर आपने देखा होगा कि जब आदमी किसी चीज को लेकर परेशान होता है तो आमिर खान वहां पे सीने पे हाथ रख के कहता है कि All is well कहिए, All is well कहिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा, है ना। इसी के ऊपर मैंने इसका नाम All is well रखा है। और मार्केट में ये किस तरह से यूज होता है, देखिए कभी भी अगर कोई स्टॉक ऊपर जा रहा है, देखिए ऊपर जाने के बाद स्टॉक के अंदर में प्रॉफिट बुकिंग आएगी, गिरावट आएगी। तो जैसे ये गिरावट आई अपनी, तो ये जो गिरावट आई है इसको लेके जो अपने रिटेल निवेशक है वो परेशान हो जाते हैं कि भैया अब स्टॉक गिरना स्टार्ट हो चुका है, पता नहीं कितना गिरेगा, जो थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो रहा है उसको बुक करके या तो बाहर निकल जाएंगे, है ना। तो यहाँ पे ये जो गिरावट, मतलब एक रैली के बाद में ये जो गिरावट आ रही है ना, इस गिरावट को लेके आपको बिल्कुल घबराना नहीं है और अपने सीने पे हाथ रख के कहना है All is well, ये जो गिरावट है ये गिरावट स्टॉक के अंदर आनी ही आनी है, है ना। बस यही बात आपको समझनी है कि अगर कोई स्टॉक ऊपर जाएगा, ऊपर जाने के बाद में जो गिरावट आएगी, प्रॉफिट बुकिंग आएगी, उसको लेके घबराना नहीं है, सीने पे हाथ रखना है और कहना है कि ये गिरावट आनी ही आनी है और जरूर आएगी। ये गिरावट अब मैं यहाँ पे दो टाइप की हो सकती है, है ना। जो पहली जो गिरावट हो जाएगी वो यहाँ पे अपनी टाइम करेक्शन हो जाएगा और जो सेकंड जो गिरावट आएगी वो अपनी हो जाएगी यहाँ पे प्राइस करेक्शन, है ना। तो पहले टाइम करेक्शन, प्राइस करेक्शन को मैं आगे समझाऊं उससे पहले हम strategy के ऊपर बात कर लेते हैं कि क्या-क्या यूज करके हमको ये strategy बनानी है। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं टाइम की बात करता हूँ कि कौन से टाइम के अंदर आप यूज कर सकते हो, जहां तक मेरा मानना है किसी भी टाइम फ्रेम को ले लीजिए, आप पांच मिनट ले लीजिए, पंद्रह मिनट, एक घंटा ले लीजिए, वन डे को ले लीजिए, आप, आप वीकली चार्ट देख लीजिए, आप मंथली चार्ट देख लीजिए, कोई भी टाइम फ्रेम हो, सभी टाइम फ्रेम के अंदर ये जो हमारी strategy है All is well, ये सभी के अंदर बहुत ही अच्छी तरह से काम करती है, है ना। ये चीज को आप ध्यान रख लेना। अब हमको देखिए क्या-क्या चीज चाहिए। सबसे पहले चार्ट के अंदर आपको एक यहाँ पे ईएमए लगाना है।
ईएमए कौन सा लगाना है, वो लगाना है ट्वेंटी ईएमए। अब अगर आप डे चार्ट देख रहे हो तो पिछले 20 दिन का ईएमए हो जा, 20 दिन का ईएमए हो जाएगा। अगर आप वीकली चार्ट देख रहे हो तो ये 20 वीक का ईएमए हो जाएगा। अगर आप मंथली पे लगा रहे हो तो ये मंथली का 20 ईएमए हो जाएगा। और अगर आप यहाँ पे वन एच के लगा रहे हो, वन हॉर्स का चार्ट लगा रहे हो तो एक घंटे की पिछली 20 कैंडल का एवरेज हो जाएगा। पाँच मिनट पे लगा रहे हो तो लास्ट की पाँच मिनट की 20 कैंडल का एवरेज हो जाएगा। तो चार्ट के अंदर आपको यहाँ पे सबसे पहले तो एक ईएमए लगा लेना है और ईएमए आपका रहेगा ट्वेंटी ईएमए, और जिस टाइम फ्रेम में लगाना चाहते हो सभी टाइम फ्रेम के अंदर यूज करेगा, है ना। अब देखिए यहाँ पे मैंने आपको कहा था कि दो करेक्शन होगी, पहला हो जाएगा टाइम करेक्शन। अब टाइम करेक्शन के अंदर किस तरह से ऑल इज वेल बनेगा वो मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ, फिर मैं आपको चार्ट के माध्यम से भी इन दोनों के उदाहरण दिखा दूंगा। तो जैसे एक रैली ये आई अपने पास में किसी स्टॉक की, एक रैली के बाद में स्टॉक क्या होगा, यहाँ पे ये कंसोलिडेशन स्टार्ट करना कर देगा, है ना, और एक यहाँ पे रेंज बना लेगा और यहाँ पे ये अपनी एक ट्वेंटी ई में चलती आ रही है धीरे धीरे। तो क्या करेगा स्टॉक यहाँ कब तक कंसोलिडेशन होगा, जब तक कि ये ट्वेंटी ई में अपनी इस प्राइस के पास ना आ जाए। हो सकता है यहाँ पे ये एक मंथ भी लगा दे, दो मंथ लगा दे, पंद्रह दिन भी लगा दे, है ना। यहाँ पे ट्वेंटी ई एम ए के आने तक यहाँ पे ये करेक्शन चलता रहेगा। तो आपको करना क्या है, ये एक रैली आई, रैली के बाद स्टॉक कंसोलिडेशन हुआ, तो इसको लेके आपको बिल्कुल नहीं घबराना है, सीने पर हाथ रखना, कहना है कि यहाँ पे स्टॉक कंसोलिडेशन जब तक होगा जब तक कि अपनी ट्वेंटी ई एम ए यहाँ तक नहीं आ जाएगी, तब तक स्टॉक यहीं पे ही करेक्शन करता रहेगा, है ना। तो यहाँ पे आप बिल्कुल नहीं घबराएंगे, आपके दिमाग में ये रहेगा कि कोई दिक्कत नहीं है, शांति से स्टॉक के अंदर बैठे रहना है, ट्वेंटी ई एम ए के आने का वेट करना है। तो ये जो करेक्शन हो गई, ये हो गई अपनी यहाँ पे टाइम करेक्शन, स्टॉक यहाँ पे एक रेंज के अंदर टाइम करेक्ट कर रहा है। दूसरा जो करेक्शन अपना था वो मैंने आपको बताया था यहाँ पे, वो हो गया प्राइस करेक्शन। तो प्राइस करेक्शन के अंदर क्या होगा, जैसे स्टॉक ये अपना एक ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद में बहुत तेजी से ऐसे नीचे आएगा, है ना। और कब तक नीचे आएगा ये, ये नीचे जब तक आएगा जब तक कि अपनी जो ट्वेंटी ई एम है ना, वो ट्वेंटी ई एम जैसे ये आई ना, इस ट्वेंटी ई एम के पास आएगा और यहीं से ही अपना स्टॉक वापस ऐसे ऊपर की तरफ चला जाएगा। तो ये जो करेक्शन हो गई है, ये करेक्शन अपनी यहाँ पे प्राइस करेक्शन हो गई। प्राइस करेक्शन क्यों होगी, क्योंकि यहाँ पे स्टॉक देखिए बहुत तेजी से ऊपर गया था और ऊपर जाने के बाद तुरंत रिकवर हो गया, फिर से ऐसे ऊपर की तरफ चला गया है। तो यहाँ पे ये जो करेक्शन हो गई, ये अपनी टाइम सॉरी प्राइस करेक्शन हो गई है कि स्टॉक कितना नीचे गिरेगा, इस चीज को ध्यान रखना ना, ये सिर्फ ट्वेंटी ई एम ए तक ही गिरेगा, बाकी अलग-अलग टाइम फ्रेम के अंदर गिरावट आ सकती है। जैसे ट्वेंटी ई एम ए ब्रेक हो गया ना, तो ये फिर जो करेक्शन है अगले टाइम फ्रेम में चले जाएगी। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं, वहां जाके देखते हैं कि किस तरह से यहाँ पे ऑल इज वेल बनता है। अब हम कुछ उदाहरण देख लेते हैं ऑल इज वेल के, ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सकता है। ये जो स्टॉक है ये अपने पास में है पी ई एल का स्टॉक है और यहाँ पे मैं आपको वीकली चार्ट दिखा रहा हूँ। मैंने आपको कहा था सभी टाइम फ्रेम के अंदर काम करता है। अब देखिए यहाँ से एक ट्रेंड स्टार्ट हुआ। अब यहाँ पे देखो ये रैली अपनी आई, रैली आने के बाद मैंने आपको क्या कहा था कि यहाँ पे दो करेक्शन हो सकती है। तो यहाँ पे ये जो करेक्शन हमको नजर आई है, ये एक इसके अंदर देखिए टाइम करेक्शन हुआ है, ये रेक्टेंगल हुआ, यहाँ ट्वेंटी एम आई, उसके बाद देखिए ये तेजी अपन को आई है। इसके तेजी के आने के बाद में देखिए फिर से स्टॉक में देखो ये ट्वेंटी एम के पास में आया, फिर ऊपर गया, यहाँ पे देखिए ये ट्वेंटी एम आया, लगातार ट्वेंटी एम तक के ही टच करते हुए स्टॉक ऊपर की तरफ चल रहा है। एक तेजी आती है, तेजी के बाद में देखिए यहाँ पे ये जो करेक्शन आपको देखने को मिल रही है ना, ये वाली, ये वाली अपन को यहाँ पे प्राइस करेक्शन देखने को मिल रही है, क्योंकि देखिए स्टॉक ये ऊपर गया, तुरंत नीचे रिकवर हुआ, रिकवर के बाद ये ऊपर चला गया है। तो इस तरह से यहाँ पे ये जो ग्रीन कलर की लाइन है ये अपनी ट्वेंटी ई एम है और ट्वेंटी ई एम ए के यहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ स्टॉक अपना ऊपर चलेगा। तो यहाँ पे जैसे देखिए स्टॉक ये ऊपर गया, अब ऊपर जाने के बाद ये गिरावट आई ना, तो इस गिरावट को आपको देख के घबराना नहीं है, है ना। सीने पर हाथ रख के कहना है भैया all is well, all is well इसके अंदर बनने वाला है, स्टॉक अपनी ट्वेंटी ई एम ए तक आने ही वाला है, उसके बाद ही इसके अंदर नई तेजी स्टार्ट होगी। तो यहाँ पे देखिए ये ट्वेंटी ई एम ए के बाद नई तेजी, यहाँ पे देखें फिर से स्टॉक करेक्ट हुआ, टाइम करेक्शन हुआ, ट्वेंटी ई एम ए के आया ये तेजी, फिर से ट्वेंटी एम ए के पास आया, ये तेजी हमको देखने को मिल रही थी। तो ये तो मैंने एक बुलिश चार्ट में आपको दिखाया, तो ठीक ऐसा ही अपन को एक बियरिश चार्ट के अंदर भी देखने को मिलता है, तो उसको हम एक अगले वीडियो के माध्यम से आपको समझा देंगे अगर आप चाहते हैं। देखिए ये मैंने आपको जो All is well जो बताया ना, ये मैंने आपको बुलिश चार्ट के अंदर बताया था, मतलब बुलिश All is well. एक बियरिश All is well भी बनता है, है ना, तो उसके ऊपर हम एक अलग से सेकंड वीडियो बना देंगे। अगर आप चाहते हैं तो बियरिश All is well के ऊपर भी वीडियो बनाएं तो आप जरूर मुझे बता देना, हम उसके ऊपर भी वीडियो बना देंगे। आरवीएनएल का है और इस वीडियो में हम जो भी स्टॉक के बारे में बात कर रहे हैं उन्हों के अंदर खरीदारी करने की कोई राय नहीं है, सिर्फ मैं आपको आगे चार्ट के माध्यम से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पे ये एक तेजी आई, तेजी के बाद में यहाँ पे इस ट्वेंटी ई एम ए तक स्टॉक अपना कंसोलिडेशन होता रहा और जैसे ही यहाँ पे ये रेक्टेंगल का ब्रेकआउट हुआ, अपना टाइम करेक्शन कंप्लीट हुआ, एक नई तेजी आ गई। अब देखिए यहाँ पे आरवीएनएल के अंदर ये तेजी रही, इस तेजी के बाद मैंने कहा था कि टाइम करेक्शन या प्राइस करेक्शन दो चीज देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे अपन को फिर से देखो टाइम करेक्शन हुआ, इस ट्वेंटी ई एम ए तक लगातार कंसोलिडेशन होने के बाद में ये 140 पे ब्रेकआउट हुआ, यहाँ पे स्टॉक 180 तक चला गया, ये तेजी रही। अब यहाँ पे आरवीएनएल के चार्ट को देखेंगे ना तो फिर से अपना देखिए All is well बन चुका है इसके अंदर, और अपना जो करेक्शन था मुझे लग रहा है अब लगभग खत्म होने के लिए जा रहा है आरवीएनएल के अंदर। तो जैसे यहाँ पे ब्रेकआउट हो जाएगा इस वाली रेंज का, तो फिर से आरवीएनएल के अंदर नई तेजी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे आरवीएनएल के अंदर हमेशा All is well हम अपना बनता हुआ आया है। तो हम यहाँ पे एक आईआरएफसी का और चार्ट देख लेते हैं। अब ये अपने पास में आईआरएफसी का डे चार्ट है और यहाँ से एक ट्रेंड स्टार्ट हुआ था, ये ट्रेंड हुआ और यहाँ पे देखो ये अपने पास में एक टाइम करेक्शन हुआ है और इस ट्वेंटी ई एम ए तक आने के बाद में देखो ये तेजी रही, तेजी के बाद में देखिए यहाँ अब आपको करना क्या, जैसे यहाँ से 92 के बाद स्टॉक के अंदर ये गिरावट हुई ना, इस गिरावट को देख के घबराना नहीं है, है ना। अपने सीने पर हाथ रख के कहना है भैया ऑल is well. Stock को 20 ईएमए के पास में देखिए आना ही आना है, और यहाँ पे देख सकते हो ठीक इस 20 ईएमए पे ही स्टॉक अपना आ चुका है, है ना। और यहाँ पे अब कंसोलिडेशन हो चुका है और टाइम करेक्शन ऐसा लग रहा है कि इसके अंदर लगभग कंप्लीट होने के लिए जा रही है। तो जैसे ये ब्रेकआउट हो जाएगा तो आईआरएफसी के स्टॉक भी यहाँ से एक नई तेजी स्टार्ट हो सकती है। तो इस तरह से आज के इस वीडियो के अंदर हमने जो मैंने एक अपनी एक strategy बना रखी है उसके ऊपर बात करी है। तो अभी तो इसके अंदर देखिए बहुत ही सिंपल बताइए मैंने आपको अपनी ऑल is well. अभी तो इसके अंदर बहुत ही एडवांस चीज है, है ना। वो भी जैसे एडवांस चीज के अंदर क्या देखने को मिलेगी आप देखिए, यहाँ पे लग रहा है ना कि यहाँ पे तो ट्वेंटी ई एम ए अपनी टच ही नहीं हुई है, जबकि जो इसका जो एडवांस चीज है उसके अंदर यहाँ पे ये अपनी टच हो चुकी है, है ना। तो कभी देखिए बाद में बनाएंगे इसके ऊपर, अभी तो बिल्कुल सिंपल मैंने आपको अपने ऑल is well के बारे में यहाँ पे समझाया है। और देखिए आपको विश्वास करना होगा मार्केट के ऊपर इन चीज़ों को लेके, तो ही आप इस मार्केट के अंदर पैसे बना सकते हैं। और जो अपनी ट्वेंटी ई एम ए बहुत अच्छी तरह से stocks के अंदर काम करती है। एक काम करिए, आप चार्ट को दे, हिस्ट्री देखिए, ट्वेंटी ई एम ए लगा के देखिए कि किस तरह से अपनी ट्वेंटी ई एम ए यहाँ पे काम करती हुई चलती है जब भी स्टॉक एक अप ट्रेंड के अंदर होता है या डाउन ट्रेंड के अंदर होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि अब मैंने जो अपनी strategy के बारे में बात करी अब आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। अगर देखिए मैंने अपनी तरफ से बेस्ट समझाने की कोशिश करी है, जितना मैं समझा सकता हूँ यहाँ पे वैसे समझाने की कोशिश करिए। अगर आप चाहते हो कि अभी भी समझ में नहीं आया है तो कोशिश करेंगे फिर से एक नया वीडियो बना के आपको एक अपनी ऑल is well के बारे में और अच्छी तरह से यहाँ पे मैं आपको समझा सकता हूँ। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।